हेलो एवरीवन, आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और जो हम लोगों ने सोलह सत्रह वीडियो की एजुकेशनल सीरीज स्टार्ट की है, आज उस कड़ी में नेक्स्ट वीडियो है block deal versus bulk deal. Yes, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि हमें तो जानकारी है, या कुछ लोग अभी इसको भगा के देखने वाले हैं, मुझे पता है, बट उन्हें ये पता नहीं है कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। और इस चीज़ के बारे में हमने जो क्रेडिट रे, रेटिंग एजेंसी का करवा सच बता वाली वीडियो बनाई थी, हमने वहाँ पे भी जिक्र किया था। और F I I D I I data के अनुसार पाँच मिनट में आप कैसे आइडेंटिफाई करें कि स्टॉक में बाइंग सेलिंग करनी है, उसमें तो हमने जिक्र किया ही था, क्योंकि वहाँ पे इसका जिक्र आया था bulk deal और ब्लॉक डील का। तो आप उसको देख लें और प्लस इस वीडियो की जानकारी का फ़ायदा लें, आपको बहुत हेल्प होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, जिससे जो भी वीडियो अपडेट होती है आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो। आपको सारी वीडियो का फ़ायदा मिलता रहना चाहिए, सारी वीडियो का फ़ायदा मिलता रहना चाहिए, क्योंकि हम चाहते हैं आप एजुकेशन से सीख कर कमाएं, किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना हो। ये है हमारी कोशिश। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने कई बार बिजनेस न्यूज़ चैनल पे सुना होगा ब्लॉक डील और bulk deal के बारे में, और देखा भी होगा कि जब भी कभी ब्लॉक डील या bulk deal के बारे में खबर आती है तो उस शेयर के प्राइसेस में बहुत बड़ी मूवमेंट आती है। तो आखिर क्या है ब्लॉक डील और bulk deal, आखिर क्यों उसमें मूवमेंट आती है? बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो प्रोस्पेक्ट हैं उस पर ध्यान देंगे। तो सबसे पहले ब्लॉक डील की बात करते हैं। ये एक सिंगल ट्रांजैक्शन होता है जो कम से कम पाँच लाख शेयर या पाँच करोड़ की वैल्यू की शेयर की खरीदी बिक्री का होता है। पाँच लाख शेयर या पाँच करोड़ की वैल्यू की शेयर की खरीदी बिक्री का। इतने शेयर किसी छोटे इन्वेस्टर के पास होते नहीं, इसलिए यह ट्रांजैक्शन किसी बड़े इन्वेस्टर या इंस्टीट्यूशन के बीच होती है। और यह डील सुबह सवा नौ बजे से लेकर नौ बज के पचास मिनट तक, मॉर्निंग का सेशन सवा नौ बजे खुला और नौ बज के पचास मिनट तक, और पैंतीस मिनट के अंदर ही ये डील सामान्य ट्रेडिंग विंडो से अलग विंडो पे होती है। अब ये सामान से क्या मतलब, मतलब हम जिस पे ट्रेडिंग करते हैं, जिस मोबाइल ऐप पे या सॉफ्टवेयर पे, ये उस पे नहीं होती है। और सेबी के गाइडलाइन के अनुसार ब्लॉक डील लास्ट डे, यानी कल, समझो आज होना है तो कल की जो क्लोजिंग प्राइस है उससे एक परसेंट ऊपर या एक परसेंट नीचे या करंट मार्केट प्राइस पर होगी। और ब्लॉक डील में दोनों पार्टी पहले से एग्री करते हैं कि ब्लॉक डील किस प्राइस पे होगी, लेकिन किस प्राइस में ब्लॉक डील हुई है, कितने दाम पर हुई है, किसने शेयर खरीदे हैं और किसने बेचे हैं, ये सारी जानकारी स्टॉक एक्सचेंज को दी जाती है। और ये डील कराने वाले ब्रोकर की जिम्मेदारी होती है कि उससे जुड़ी सारी जानकारी स्टॉक एक्सचेंज को दे। और इसलिए ये जानकारी हम एन एस ई की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। जैसे अगर एन एस ई पर कोई ब्लॉक डील हुई है तो उसकी जानकारी एन एस ई पे रहती है और उसकी पे हम देख सकते हैं। तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और बी एस ई पे भी जो ब्लॉक डील होती है उसकी भी जानकारी आप बी एस ई की वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं, उसकी भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो ये सब लिंक बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आप सेव करके अपने पास रखें जिससे आप चेक कर सकते हो। अभी एक इंडस बैंक में हुई थी, वो bulk deal थी कि ब्लॉक डील थी, वो आगे बात करेंगे। बहुत लोगों को पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये बहुत चीज़ें हैं, चलिए आगे डिस्कस करते हैं। इसलिए कह रहे हैं ना, बहुत एजुकेशन देने की कोशिश करते हैं, फ़ायदा लेने की कोशिश कीजिए। और ब्लॉक डील में किया गया जो ट्रांजैक्शन होता है वो रिवर्स नहीं किया जा सकता है। यानी अगर किसी इन्वेस्टर ने ब्लॉक डील के जरिए पाँच लाख शेयर बेचे हैं तो वो वापस उसी वक्त उन शेयर को नहीं खरीद सकता कि लाइक इंट्राडे का ट्रेडिंग कर लिए, ऐसा नहीं, ठीक है ना। अब बात करते हैं bulk deal क्या होती है। अगर किस किसी डील में कंपनी की ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी को खरीदा या बेचा जाता है तो उसे bulk deal कहते हैं। और bulk deal किसी अलग ट्रेडिंग विंडो पर नहीं बल्कि सामान्य विंडो पर होती है, और इसीलिए हम bulk deal के ऑर्डर को देख सकते हैं। जो सामान्य ट्रेडिंग विंडो में होने से यह सुबह सवा नौ बजे से लेकर बाजार खत्म होने तक, यानी सवा नौ से साढ़े तीन बजे के बीच में कभी भी हो सकता है। अगर कोई bulk deal एक ही ऑर्डर में होती है तो ऑर्डर का एग्जीक्यूशन होते ही उसकी जानकारी स्टॉक एक्सचेंज को देना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन अगर यह डील एक से ज़्यादा ऑर्डर में होती है तो इसकी जानकारी स्टॉक एक्सचेंज को डील खत्म होने के एक घंटे में देनी है। और ब्लॉक डील की तरह bulk deal की जानकारी भी हम स्टॉक एक्सचेंज पे ले सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब बात आती होगी दिमाग में आपकी कि आखिर ये ब्लॉक डील और bulk deal में पार्टिसिपेट कौन करता है। तो definitely H N I, mutual fund, बड़े इन्वेस्टर, एफ I eyes, ये सब उसमें इन्वेस्ट करते हैं। अब नेक्स्ट की भैया इतना मूवमेंट क्यों होता है डील होने की खबर से? चूंकि डील बड़ी क्वांटिटी में होता है जिससे उस शेयर में इतना मूवमेंट आता है। और इसके अलावा bulk deal और ब्लॉक डील की खबर होने से सुनकर बहुत लोगों को लगता है कि उस शेयर का दाम बढ़ेगा, इसलिए वो शेयर को खरीदने और बेचने भी लगते हैं, जो कि मोस्टली छोटे जो नॉर्मल ट्रेडर हैं उनकी टेंडेंसी होती है, क्योंकि बिना जानकारी के वो ट्रेड करते हैं और वो भी एक वॉल्यूम क्रिएट करता है वहाँ पे क्विक मूवमेंट, कुछ सडन मूवमेंट में मूवमेंट लाने का। तो अब सवाल आता है कि क्या हमें किसी शेयर को bulk deal या ब्लॉक डील होने से पहले खरीद लेना चाहिए? जी नहीं।
जी नहीं, जो bulk deal या ब्लॉक डील होने से जब किसी में खबर आ रही है तो दौड़ के मत खरीदिए। उस पर एक वीडियो बनाऊंगा, वो वीडियो में बताऊंगा एजुकेशन की क्या ध्यान रखें। अगर वो ध्यान का कंडीशन कंप्लीट होता है तो आप उसमें खरीद या बेच सकते हैं। तो वो उस चीज़ पे हम उसमें वीडियो बनाएंगे। लेकिन एक इन्फॉर्मेशन दूंगा जो कई इन्वेस्टर करते हैं और उनको बाद में सॉरी ट्रेडर करते हैं, उन्हें पता नहीं है। बहुत लोग वॉल्यूम ब्रेकआउट को यूज़ करते हैं, करेक्ट? और वॉल्यूम के ब्रेकआउट टेक्निक के आधार पे, स्ट्रेटजी के आधार पे शेयरों की खरीदी बिक्री करते हैं। ठीक है, ये उनका प्रॉस्पेक्ट है, कोई गलती नहीं है, सही है। लेकिन उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि जब वो वॉल्यूम ब्रेकआउट देख रहे हैं तो उन्हें ये पता होना चाहिए कि ये वॉल्यूम ब्रेकआउट bulk deal और ब्लॉक डील के कारण ना हुआ, क्योंकि अगर वो वॉल्यूम ब्रेकआउट bulk deal या ब्लॉक डील के कारण हुआ होगा फिर वो मज़ा नहीं देगा, वो आपको फंसा सकता है। ठीक है, ये इस बात को याद रखिएगा। प्लस जो एफ आई आई और डी आई का जो पाँच मिनट में कैसे एनालिसिस करें जो चीज़ बताई है, वहाँ पे भी इस bulk deal को देखना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे भी ये काम नहीं करता है। इवन जो आ, आ, कुछ लोग डिलीवरी परसेंटेज वॉल्यूम एनालिसिस पे काम करते हैं, वहाँ पे भी bulk deal के केस अगर होंगे तो वो एनालिसिस वहाँ पे काम नहीं करेगी। और मेरा सवाल, इंडस बैंक की जो वीडियो बनाई थी दो दिन पहले, उसमें bulk deal हुई थी या ब्लॉक डील, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। बाकी bulk deal ब्लॉक डील में क्या देख के आपको ट्रेड करना है उसकी वीडियो बनाऊंगा, अगर आप लोग इसको लाइक करोगे तो। अगर आपने इसको भर भर के लाइक किया, ऐसा नहीं कि वीडियो देख लिए पाँच हज़ार लोग और लाइक है पाँच सौ, तब तो वो वीडियो मैं बनाऊंगा नहीं। लेकिन